राम और लक्ष्मण ऋषि विश्वामित्र के साथ मिथिलापुरी के वन उपवन आदि देखने के लिए निकले तो उन्होंने एक उपवन में एक निर्जन स्थान देखा। श्री राम ने विश्वामित्र से पूछा कि ये स्थान देखने में तो एक आश्रम जैसा दिखाई देता है, किंतु क्या कारण है कि यहाँ कोई ऋषि या मुनि दिखाई नहीं दे रहा है। विश्वामित्र जी ने बताया कि इसके पीछे एक छल कपट वाली कथा है। आइए जानते हैं कथा के बारे में। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, video अच्छी लगे तो शेयर और लाइक कर दीजिएगा। विश्वामित्र ने बताया कि ये स्थान कभी महर्षि गौतम का आश्रम था। वे अपनी पत्नी के साथ यहाँ रहते थे और तपस्या करते थे। उनकी पत्नी का नाम अहिल्या है। अहिल्या रूप व गुणों से संपन्न थी। अपने सौंदर्य के कारण वह अपने पति की प्रिय थी। अहिल्या के सौंदर्य के कारण इंद्र की नज़र उन्हें पाने में थी। इंद्र अहिल्या की सुंदरता पर मोहित हो गए थे। इंद्र रोजाना अहिल्या को देखने के लिए कुटिया के बाहर आने लगे। धीरे धीरे उन्हें गौतम ऋषि की दिनचर्या का पता चल गया। इंद्र को अहिल्या के रूप में पाने के लिए एक युक्ति सूझी। उन्होंने सुबह गौतम ऋषि के भेष में आकर अहिल्या के साथ काम क्रीड़ा करने की योजना बनाई, क्योंकि सूर्य उदय होने से पूर्व गौतम ऋषि नदी में स्नान करने के लिए चले जाते थे। परंतु वे इतने ज़्यादा मोहित हो गए थे कि उन्होंने अपनी माया से ऐसा वातावरण बनाया कि जिसे देखकर प्रतीत होता है कि मानो सुबह हो गई हो। यह देखकर गौतम ऋषि कुटिया से बाहर चले गए। उनके जाने के कुछ समय बाद ही इंद्र ने गौतम ऋषि का भेष बना लिया और अहिल्या के साथ प्रणय करने लगे। दूसरी तरफ नदी के पास जाने पर गौतम ऋषि ने आसपास का वातावरण देखा, जिससे उन्हें अनुभव हुआ कि अभी भोर नहीं हुआ है। वो किसी अनहोनी की कल्पना करके अपनी कुटिया पहुँचे। कुटिया पहुँचने पर गौतम ऋषि की दृष्टि इंद्र पर पड़ी, जो उन्हीं का भेष धारण किए हुए था। यह देखकर गौतम ऋषि क्रोधित हो गए और क्रोधवास में गौतम ऋषि ने इंद्र देव को श्राप दे दिया। उसके बाद उन्होंने अपनी पत्नी अहिल्या को भी श्राप दे दिया। इंद्र की गलती के कारण गौतम ऋषि ने अहिल्या को श्राप देकर एक पत्थर बना दिया और कहा कि जब तक भगवान श्री राम के चरण तुम पर नहीं पड़ेंगे, तुम शिला बनकर यहीं रहोगी और शिला बनकर श्राप भोगोगी। तब अहिल्या ने युगों युगों तक श्राप मुक्ति की प्रतीक्षा की। युगों बीतने के बाद महर्षि विश्वामित्र व राम लक्ष्मण कुटिया आ चुके थे। कथा सुनने के बाद श्री राम ने अपने चरणों को शिला बनी अहिल्या पर स्पर्श किया और देखते ही देखते वह शिला एक सुंदर स्त्री में बदल जाती है और प्रभु श्री राम को प्रणाम कर वंदना करती है। इस तरह प्रभु श्री राम ने अहिल्या को श्राप मुक्त कर उनका उद्धार किया।